Hello and welcome friends, Microsoft Access सीखने के सीरीज में मैं सुरज आपका स्वागत करता हूँ सवाल बड़ा सीधा सा है, Microsoft Access का है और सवाल बड़ा सीधा सा है, उसके बाद कुछ queries है अब देखते हैं सवाल क्या है पहले तेखें, यहाँ पर यह design view पर मैंने लिया हुआ यह design view है, ठीक है? इसे हटाना होगा, तो आप right click करके primary की पर दुबारा click कर देंगे, तो यह हट जाएगा लेकिन फिलाल हमें इसे primary की ही बनाना है क्योंकि roll number एक unique identification होगा किसी भी student का बाकी यह computer में कुछ number पाएंगे, English में पाएंगे, Math में पाएंगे तीनी subject लिया है, example के लिए तो इतना ही बहुत है और यहाँ पर है calculated data type, तो यहाँ पर आपको calculated data type का अस्तमाल कर लेना है, और यहाँ पर आपको अब कैसे क्या करना है, वो दिखाता हूँ, देखिए total करना है, तो field name already हमने दिया हुआ है, यहाँ पर total, ठीक है और अब क्या करना है, यहाँ पर सबसे पहले लिखना है computer, क्योंकि पहला subject का नाम computer ही है plus करिए, दूसरे subject का नाम है English, E-N-G-L-I-S-H, तो दूसरे subject का नाम है English, तीसरे subject का नाम है maths, M-A-T-H-S यह होगया maths, तो तीन subject हमने ले लिए और OK कर दिया, OK करने के बाद आप देखेंगे, कि यहाँ पर total हमारा आ जाएगा, लेकिन अभी रुख जाएए थोड़ा, यहाँ पर आते हैं, और वापिस ले ले लेते हैं calculated data type, तो यह फिर से calculated data type के स्टमाल करना हूँ, क्योंकि average ही calculate करना है, भाई average को कैसे छोड़ सकते हैं, यहाँ पर average भी एक फिल्ड लिया हुआ है, तो total के अंदर ही हमारा छिपा होगा, क्या average, तो total को divide करेंगे 3 से, क्यों 3 से ही, क्योंकि कितने subject हैं हमारे पास count कीजे, 1, 2, 3, 3 ही तो हैं, अगर आपके पास 5, 7 होंगे, तो आप उतन नमबर से इसे divide करेंगे, तो 3 से divide किया, ओके किया, 2 पे click कर दिया, इसके बाद जो है, यहाँ से इसे drag करके बढ़ा लेंगे, यह size देखी, छोटा बड़ा हो गया है, तो इसको बढ़ा लेंगे, आप यहाँ पर कुछ name में एंटर कर देता हूँ, जैसे ram एंटर किया, यहा और 67 आपका max में है, तो यहाँ पर total और average दोनों ही आपको दिखने लगा, इसके बाद क्या करना है, यहाँ पर एक और नाम गौरो लिख देते हैं, यह हो गया गौरो, ठीक है, और गौरो लिखने एक बाद यहाँ पर इनके भी marks दे देंगे हैं, तो यह इनके भी marks यहाँ पर इंटर करवा दिया है, देख सकते हैं आप, ठीक है, तो इन सब के marks यहाँ पर आते चले जा रहे हैं, इसी तरीकी से और भी नाम यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, यह वर्तिका हो गया, यहाँ पर इनके भी marks आएंगे, तो इनके भी marks कुछ इस तरीके के हैं देख सकते आप देखें यह कोई error value नहीं होती है, यहाँ से आप इसे drag करके इसकी side तो यह marks हो गया, तो यहाँ पर इनका भी average भी calculate हुआ है, और total भी calculate हुआ है, अब यहाँ पर query समझनी है, दूसरा part हमारा query का है, हमारे table का नाम है student team, question हमारा SQL query से है, क्या question है, simple सा question है, क्या question है, यहा यहाँ पर 67 है, यहाँ 48.3333 and so on है, और यहाँ पर 51.666 है, यहाँ पर 59.33 है, यहाँ पर 70 है, 85 है, 72 है और यहाँ पर 77.33 है, तो हम यह चाहते हैं ना, कि जो minimum, minimum average mark 75 से less वाला है, वो हमें दे रिया जाए, यह कैसे query लिखा जागा, minimum average marks वो भी 75 से less हो, तो 75 से less तो यह भी है, 72 है, यह भी है, 70 है, 59 भी है, 51 भी है, 48 भी है, 67 भी है, ठीक है, तो यह सारे ही तो 75 से less है, लेकिन इस question का मतलब यह है, कि आपको minimum marks calculate करना है, तो minimum average कहा है, यही तो है minimum average, यह देख रहे हैं, यही minimum average है, तो इसी को हमें find out करना है, तो इसके लिए क्या query लिखेंगे, देखें असान सी query है, create पर जाइए, query design पर जाइए, और यहां से SQL पर चलिए, और अब यहां पर query हम लिखेंगे, कैसे लिखेंगे query, सबसे पहले यहां select लिखा और यहां main जो predefined, जो aggregate function है, उसका use करेंगे, और यहां पर क्या देखेंगे, average, हमारा जो column का name है, यहां पर वो average ही है, हमने average ही दिया है, तो जो देंगे, वहीं न लिखेंगे, तो यहां average दे दिया, और average देने के बाद क्या करना है, आपको bracket को close करके, और यह average आएगा कहां से, तो from table का नाम आएगा, तो student t, क्या आएगा, student t आएगा, तो यह हो गए student t, easy है, यहां पर लिखेंगा where, अब यह दिया, तो यहां पर आप कर देते हैं, average A, B, E, R, A, G, E, is less than, less than क्या करती है, 75, तो सब से 75 से less कौन है, एक ही है, वो यहां पर दिया गया है, तो यही हमारा answer आना चाहिए, अगर सब कुछ ठीक है, तो यही answer आना चाहिए, तो इस query को एक बार चला के देखते हैं, क्या answer आ देते हैं, यहां से run पर click करेंगे, तो run पर click करेंगे, तो यहां 48.3333 आ रहा है, और नाम तो आपने दिया नहीं था, तो EXPR 1000 ऐसे करके कुछ आ जाता है, ठीक है, तो यहां पर यह answer आपको देखने को मिल रहा है, देखी, एकदम simple सी query है, अगर यही maximum निकालना होता, तो क्य यहां पर क्या कर देते हैं, यहां पर चलिए, यहां पर less than 75 में max देखना है आपको, तो यहां पर 72 आएगा, less than 75 में max 72 कैसे है, आए देखते हैं, यहां पर देखिए, यह 67 है, यह 48 है, 48 तो होगा नहीं, less than 75 यह भी है, यह भी है, लेकिन 70 भी less है, 85 तो less है ही नहीं, लेकिन less than 75 में सबसे बड़ा जो है वो कौन सा है 72 ही है तो यहाँ पर यह query इसी के according काम कर रही है उमीद कर रहा हूँ कि आपको बात समझ में आ रही होगी कि यह queries कैसे काम कर रही है तो यह तो थी आपके दूसरी query अब यहाँ पर देखिए क्या हम इन सारे average का sum भी कर सकते है कैसे करेंगे करना बहुत आसान है SQL query के मदद से आईए देखते हैं कि कैसे करेंगे तो इसको यहाँ से एक नई query ही बना लेते हैं यह फिर इसी में आते हैं इसी को edit कर लेते हैं तो यहाँ से जाकर के और यहाँ SQL query पर चलेंगे इसको आटाएंगे इसके जर्वत अभी तो नहीं है तो यहाँ पर एक query हमें ऐसी बनानी है जिसमें average का sum होता हुआ नजर आए तो सबसे पहले तो select statement यहाँ पर और यहाँ पर क्या aggregate function sum का use करेंगे sum एक function है जो की आप जानते ही है add करने का काम करता है और यहाँ पर average को add करना है और यह average आएगा कहां से तो from student t यही हमारे table का नाम है न तो student t से आ जाएगा और फिर इसके बाद यहाँ पर condition भी चाहे तो आप दे सकते हैं condition कुछ भी दे सकते हैं लेकिन अगर इतना ही रखें तो क्या यह average का पूरा sum दे देगा तो बिल्कुल दे देगा एग्दम दे देगा ठीक है आईए देखते हैं कैसे दे देगा इसको पहले table को close करेंगे और अब यहाँ से query design पर जाके और इस पर run पर click करेंगे तो देखिए यह average का भी total दे रही हमें यानि average का भी sum करके हमें दे रही देख सकते हैं यह पर 530.666 करके आ रहा है तो यह average का भी sum करके दे रहा है कैसे यहाँ पर देखिए यह 67 है, 48 है, 51 है इन सब का sum कीरिए यह total कीजिये तो इतना ही आएगा कैसे आएगा यहाँ पर देखिए, तो जब सम करेंगे तो देखिए इतना ही आपको result आता हुआ नज़र आएगा जितने की आपकी query में दिख रहा है वही same result आपको यहाँ भी दिखाई पढ़ेगा ठीक है तो यही है उमीद करता हूँ बात आपको पूरी समझ में आ गई होगी अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो शेयर जरूर कीजेगा और साथी साथ से जिसका नाम है Computer and Access Services से सब्सक्राइब करना न भूलेगा Thank you for watching